हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल bansidhar fashion point में। आज हमारे पास है इस तरीके का एक फुट जिसका नाम है S five three seven one by चार और ये फुट है Elastic Foot, मतलब इसका जो नाम है ना Elastic Foot है। और इस फुट में कुछ इस तरीके से एक नट दिया जाता है जिससे कि आप इस पट्टी को एडजस्ट कर सकते हो। और देखिए अंदर आपको एक पट्टी दिख रही होगी, इस नट की मदद से वो कम ज़्यादा होती है। इसे लगाते हैं अपन इस तरीके की इंडस्ट्रियल मशीन में और अपन ये वाला दाब चेंज कर लेते हैं और ये दाब लगा देते हैं। इसे लगाना काफ़ी इजी होता है। आपको सुई को कुछ इस तरीके से ऊपर करना है और ये इजीली आपकी मशीन में लग जाएगा। अब ये मशीन में अच्छे से लग चुका है, एक बार और अच्छे से क्रॉस चेक कर लीजिए, अच्छे से लग चुका है। और मैंने इसमें जो फुट चेंजर लगाया है उसका भी वीडियो मैंने बनाया हुआ है कि कैसे लगाते हैं। तो देखिए मैं इस कपड़े पे लगाने वाला हूँ इलास्टिक। ये जो इलास्टिक है अगर अपन को लगाना है तो अपन इसे खींच के लगाएंगे। तो क्या होता है ना, कई बार है ना कभी इधर ज़्यादा खींचा जाती है, कभी इधर ज़्यादा खींचा जाती है, कभी इधर ज़्यादा खींचा जाती है। तो ऐसा नहीं, इस की मदद से अपन बहुत ही आसानी से इसे लगा लेंगे। अब देखिए यहाँ पर एक छेद दिया जाता है, आप इसमें इसे इस तरीके से रखेंगे और इसकी मदद से अंदर सरका देंगे, क्योंकि इलास्टिक क्या होता है ना थोड़ी सी फंस जाती है, तो ये अंदर सरक गई तो ये यहाँ से नीचे से इस तरीके से निकल जाती है। देखिए ऐसे मैं आपको बहुत अच्छे से दिखाने की कोशिश करता हूँ। जब अपन इलास्टिक डाल देना तो वो कुछ इस तरीके से निकल जाती है और फिर जब ऐसे चलती है तो ये अपने हिसाब से चलेगी। अब देखिए अपन इसको वापस लगा लेते हैं, ऐसा ऐसा रखा। अब देखिए मैं कपड़े पे चलाऊंगा इसे, है ना। ये दाब को नीचे किया, अब ये चलना शुरू हो गई। अब ये कुछ नहीं खिंचा रही है। अब अपन क्या करेंगे ना, नट को टाइट कर देंगे तो अब ये प्रेशर बनाना शुरू कर देगी। ये देखिए ये प्रेशर धीरे धीरे बनने लगा। अपन जितना नट टाइट करेंगे उतना प्रेशर बनते जाएगा। ये देखिए ये प्रेशर बनना चालू हो गया। अपन को और नट टाइट करना और प्रेशर चाहिए तो ये धीरे धीरे प्रेशर बन रहा है, और प्रेशर चाहिए। ये देखिए अब चुन्नट होना शुरू हो गई ना। तो आप जितना आपको प्रेशर चाहिए आप उतना नट को टाइट कर लीजिए। नट में कई बार क्या होता है ना, अपने हाथ से नट टाइट नहीं होता है, तो इस तरीके का आपको स्क्रू ड्राइवर लेना है, यहाँ पर लगाना है और टाइट कर लेना है। ये देखिए ये इस तरीके से टाइट हो गया। अब देखिए इसका प्रेशर प्रॉपर तरीके से अच्छा आने लगा। ये देखिए अब अब ये प्रॉपर तरीके से चुन्नट लगाने लगे। ये ये प्रॉपर तरीके से चुन्नट आने लगी है, है ना। तो इस तरीके से इस Elastic Foot का यूज होता है। अपन ने ये कट कर लिया और देखिए इस तरीके से चुन्नट लगाता है। काफ़ी अच्छी तरीके से फुग्गा स्क्रीन पे आप इसका यूज़ करके चुन्नट लगा सकते हो। अब इसमें अपन है ना लेस भी लगा सकते हैं। इसे वापस खोल लेते हैं।
इलास्टिक निकाल देते हैं। लेस को भी इसी तरीके से लगाना है, बट लेस लगाने से पहले ना इस नट को पूरा खोल लेना है ऐसा, और फिर इसे उसी तरीके से करना है। अब लेस को आपको कहीं पर भी लगाना है तो आप बड़े आसानी से लगा सकते हो। देखिए इसे स्पीड के साथ आप लेस लगा सकते हो, आपको जैसी डिज़ाइन चाहिए वैसे आप उसे घुमा सकते हो। बढ़िया। ये क्या पतला कपड़ा है ना, तो थोड़ा सा खिंचा रहा है, अगर आस्तीन वगैरह रहेगी तो आप फटाफट लगा सकते हो इस तरीके से। तो इस तरीके का इस फुट का यूज़ होता है, आप दो तीन काम इससे कर सकते हो। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से लेस लग गई ना, आपको डिज़ाइन डालना है डिज़ाइन डाल सकते हो। अब ये कपड़ा पतला था तो इसलिए थोड़ा सा खींचने वालापन आ गया, अगर ये कपड़ा डबल होता मोटा होता तो और अच्छे से लगती। तो इसी तरीके से इसे यूज़ करते हैं। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि Elastic Foot को किस तरीके से यूज़ करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसी तरीके के कंटेंट हमारे चैनल पर आते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।